दोस्तों तो आप लोग बीपीएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे, जो टीचर्स वैकेंसी आई हुई है। तो हम आपको इसमें एक स्ट्रेटजी बताएँगे, जिससे आप अपने मार्क्स में बढ़ोतरी कर पाएँगे, अपने मार्क्स को बढ़ा पाएँगे। तो ये स्ट्रेटजी इस प्रकार होगी। पहले तो आपको पता होगा कि जो जनरल स्टडी दो पेपर होने वाले हैं बिहार में, एक पेपर तो जनरल ऐसे ही होगा जिसमें आपको 120 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, जिसके मार्क्स फाइनल में जुड़ेंगे नहीं, लेकिन क्वालिफाइंग नेचर का होगा। और जो दूसरा होगा, उसमें 120 क्वेश्चंस आएँगे, जिसमें जनरल स्टडी से भी क्वेश्चंस होंगे, सोशल स्टडी से भी क्वेश्चंस होंगे, मैथ के भी क्वेश्चंस होंगे, रीजनिंग के भी क्वेश्चंस होंगे, और आपके बिहार स्पेशल से भी क्वेश्चन होंगे। तो हमको इन कम दिनों में, यानी कि अभी हमारे पास केवल और केवल टाइम बचा हुआ है चौंतीस दिन, तीस दिन, यानी कि बिहार ने जो परीक्षा आयोजित करने की जो डेट रखी है वो चौबीस रखी हुई है, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, यानी उसको अगस्त में ये परीक्षा करानी है। तो हमें अब वन मंथ में तो क्या हम किताबों का ढेर लेकर के तो बैठेंगे नहीं, तो हमें उन्हीं किताबों को, उन्हीं चीज़ों को पढ़ना है जो सिलेक्टेड है, जो हमारे स्कोर में बढ़ोतरी करें। तो हम सबसे पहले आपको बताएँगे कि ज्योग्राफी में आपको क्या पढ़ना है और हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, पॉलिटी में क्या पढ़ना है, इकोनॉमिक्स से कहाँ से क्वेश्चन आएँगे। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो इकोनॉमिक्स का पोर्शन होगा, तो इकोनॉमिक्स आप तैयार करने मत बैठिएगा। इकोनॉमिक्स में आप जनरल टेन ईयर की बीपीएससी जो क्वेश्चन पूछ रहा है वहाँ से आप तैयार कर लीजिएगा। यानी बीपीएससी पिछले वर्ष इकोनॉमिक्स के जहाँ जहाँ से क्वेश्चन, वो भी आप न्यू कंटेंट को जोड़ लीजिएगा। यानी कि अगर नया उसमें कुछ बदलाव हुआ है तो नए बदलाव को ले करके उसको बस केवल स्टडी कर लीजिएगा। यानी डेटा बदलते रहते हैं, आंकड़े चेंज होते रहते हैं, तो वहीं पे आप चेंजेस करके उसको पढ़िएगा, ठीक है। उसके बाद हम आपको ज्योग्राफी में आपको पता होगा वर्ल्ड ज्योग्राफी है और इंडियन ज्योग्राफी है। उसके बाद साथ साथ आपको बिहार का भी ज्योग्राफी पोर्शन पढ़ना होगा, क्योंकि बिहार से ज्योग्राफी का काफ़ी पोर्शन आता है। तो जो बिहार का है तो उसमें जो फिजिकल्स चीज़ें आएंगी, ठीक है, और, और क्या आएंगी आपको बता देते हैं। फिजिकल अपीयरेंस में आपका ये जैसे नदियाँ पूछ लिया, पठार पूछ लिया, ठीक है, हिमालय से निकलने वाली नदियों को पूछ लिया, तो ये इम्पॉर्टेंट पोर्शन है जो बीपीएससी पूछता है, ठीक है। तो उसके बाद हम जानेंगे, जैसे अभी हम ओरली आपको बता रहे हैं और मैं ये भी बताऊंगी कि कहाँ से कितने क्वेश्चन आने की संभावना है।
तो ये चीज़ हो गया। और उसके बाद हिस्ट्री से हमारी तीन हिस्ट्री हो गई, यानी कि एंशियंट हिस्ट्री, मिडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। तो हमको ये जान के रखना है कि मॉडर्न हिस्ट्री से ही क्वेश्चन का ट्रेंड बना हुआ है बीपीएससी में, यानी लगभग लगभग 50 से 70 परसेंट जो क्वेश्चन आते हैं वो मॉडर्न हिस्ट्री से आते हैं। तो मॉडर्न हिस्ट्री से जो क्वेश्चन आएँगे तो आपको बहुत ज़्यादा मॉडर्न हिस्ट्री में डीप नहीं जाना है, आपको केवल 1905 से लेकर के और स्वतंत्रता तक उस पर ज़्यादा फोकस करना। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप उसके पहले के पोर्शन को आप भूल जाइए, उसको आप एक सरसरी नज़र से आप देखिएगा, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं कि इसमें भी कुछ ऐसे पोर्शन हैं जिन पे आपको बहुत ज़्यादा नज़र बना के रखनी है, यानी उसको हमें पढ़ते ही रहना है, जैसे गांधी जी हो गए, ठीक है। और ये चीज़ जान के रखना है कि कौन से ऐसे आंदोलनकारी जो हैं वो बिहार से जुड़े हुए हैं और उनका राष्ट्र में, में स्वतंत्र कराने में योगदान कितना रहा, ठीक है। जैसे हम जानते हैं कि चंपारण के शुक्ल जी थे जिन्होंने 1970 में गांधी जी के साथ जो आंदोलन ये नील का हुआ था वो किया था। तो ये सब चीज़ें रिलेट करके आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। अब आप ये जान, आप ये जान रहे हैं कि जो मौर्य डायनेस्टी है उसका जैसे मगध आप पढ़िएगा, हम मिडाइवल की बात करें, अब हम मिडाइवल में जाते हैं तो सबसे ज़्यादा मगध साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर हम उसको एज ए हिस्ट्री पढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा, तो आप एज ए हिस्ट्री पढ़िएगा, ठीक है। यानी कि मगध का विकास कैसे और छोटे से वो बड़े में कैसे तब्दील हो गया, ठीक है। और वहीं से एक पोर्शन और बनता है, जैसे गुप्त वंश बनता है तो गुप्त वंश से भी क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं और मौर्य से पूछे जाते हैं। अब, अब हम आते हैं जो इम्पोर्टेंट है वो है जैन धर्म और बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म का उद्गम वहीं से ही है, बहुत ज़्यादा विकास भी, डेवलपमेंट भी वहीं पे हुआ, ठीक है। तो इसलिए हमको बौद्ध धर्म को इग्नोर नहीं करना है, ठीक है, उसको स्किप नहीं करना है। बौद्ध धर्म को बिल्कुल अच्छे से ये समझिए रट जाना है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म को रट जाना है, ठीक। अशोक से क्वेश्चन आएँगे, लेकिन अशोक सम्राट से एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन जनरली पूछे जा रहे हैं, तो आप उसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। लेकिन आप बौद्ध धर्म और उनकी जो संगीतियाँ कहाँ कहाँ पे हुई है, क्योंकि जितनी भी संगतियाँ हुई हैं वो सब लगभग लगभग बिहार में हुई है, जैसे पाटलिपुत्र में हुई है, वैशाली में हुई है, ठीक है। और एक आपका कुंडलग्राम में, जो कुंडलग्राम में तो दूसरे स्टेट में, लेकिन ये दोनों बौद्ध संगीतियाँ जो है यहाँ पे हुई, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। जो बौद्ध की संगीतियाँ होती हैं तो उनके मरने के पश्चात, यानी महात्मा बुद्ध के मरने के पश्चात होती हैं, तो इन्हीं सब में होती है पाटलिपुत्र, वैशाली और ये।
आपका जो बिहार राज्य है वहीं पे, ठीक है, वहाँ के डिस्ट्रिक्ट्स में। तो अब हम और आगे बढ़ते हैं साइंस में। हम आपको साइंस का बताते हैं कि साइंस में आप बीपीएससी जो एग्ज़ाम वैसे बीपीएससी लेता है, उसमें साइंस के जो क्वेश्चन पूछता है तो वो ज़्यादातर साइंस के जो क्वेश्चन पूछेगा तो वो बायोलॉजी से पूछेगा, क्योंकि उसको बायोलॉजी उठाने का ये टेन इयर्स में ज़्यादा ट्रेंड है और पहले भी ट्रेंड था, क्योंकि उसका हमारा जनरल लाइफ में भी उपयोग है, इसलिए उसको लाइफ साइंस कहते हैं। तो लाइफ साइंस से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, तो आप इसको जान लीजिए कि लाइफ साइंस से वो क्वेश्चन पूछेगा। अब लाइफ साइंस में भी कई सारे पोर्शन हैं, जैसे हमको ह्यूमन बॉडी, ठीक है, विटामिन्स यानी पोषण, ठीक है, और आपका रुधिर परिसंचरण, तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो ये हो गया हमारी लाइफ साइंस के इम्पोर्टेंट पोर्शन, ठीक है। अब हम चलते हैं, आपको एक बताते हैं कि 120 क्वेश्चंस जो हमारे आएंगे, 120 क्वेश्चन, ये देखिए हमारे 120 क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। ये हमारे 120 क्वेश्चन जो आ रहे हैं, तो 120 क्वेश्चन में हमको ये देखना है कि 20 क्वेश्चन मैथ से आएंगे। मैथ रीजनिंग का पोर्शन अभी फ़िलहाल बिहार राज्य ने ये बिहार राज्य ने ये घोषित नहीं किया कि कितने क्वेश्चन आएंगे, लेकिन हाँ हम ये जनरली मान के चलते हैं कि 20 क्वेश्चंस मैथ और रीजनिंग के रहेंगे। तो आप ये समझिए कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और ये पॉलिटी और इकोनॉमिक्स, इन सबसे नियर अबाउट आपके जो क्वेश्चन रहेंगे वो 35 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो 35 क्वेश्चन आपके रहेंगे और सबसे इन 35 क्वेश्चंस में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन रहेंगे आपके वो आपके मॉडर्न हिस्ट्री से होंगे, ठीक है। क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का एक रीज़न है कि मॉडर्न हिस्ट्री जो है, मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड कई सारे जो स्वतंत्रता सेनानी हैं वो बिहार से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो बिहार से क्या है कि बहुत ज़्यादा योगदान दिया है बिहारियों ने, तो उनका जो है योगदान है, इसलिए मॉडर्न हिस्ट्री में बिहार से जो रिलेटेड होंगे उनसे हमें क्वेश्चंस पढ़ने हैं, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री पे आप विशेष ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आप आ जाइएगा वर्ल्ड ज्योग्राफी पे। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी पे आप ये करिएगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी में आप केवल टेन ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करिएगा जो पहले आए हुए हैं, यानी कि जो टेन इयर्स बिफोर से क्वेश्चंस आ रहे हैं वो आप तैयार करिएगा। वर्ल्ड ज्योग्राफी आपको पढ़ने की उतनी ज़रूरत नहीं है, केवल सरसरी नज़र से आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं अब हम बात करते हैं इंडियन ज्योग्राफी के बारे में। तो इंडियन ज्योग्राफी के बारे में आप जानते हैं कि इंडियन ज्योग्राफी से इंडियन ज्योग्राफी से जनरली क्वेश्चन जैसे ड्रेन से पूछ लिया गया, पठार कहाँ है, नदियाँ कहाँ हैं, कौन सी नदी पे कौन सा बाँध बनाया गया है, ठीक है, और कौन सा राज्य है और कौन से राज्य की स्थिति कहाँ पे है, ठीक, उसके राज्यपाल कौन है, कौन उसके राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति कौन है और प्रधानमंत्री, ये तो जनरल क्वेश्चन है, ये नहीं पूछेगा। लेकिन एक एक जो हमारे स्टेट हैं उनसे रिलेटेड जो इस समय करंट में जो जो व्यक्ति मुद्दे पर होगा, जो करंट में, जैसे अभी आप समझ लीजिए कि मणिपुर है, तो मणिपुर में जो हो रहा है तो वहाँ के आप, वहाँ के राज्यपाल को जानना ज़रूरी है, ठीक है, वहाँ के मुख्यमंत्री को जानना ज़रूरी है, तो इनको आप देख लीजिएगा करंट से थोड़ा सा रिलेट करके। और जनरली तो आप केवल ये देखिएगा कि आप भारत का देख लीजिएगा पूरा, जनरली जैसे आप पढ़ते हैं, ये नहीं कि आप डीप में चले जाइएगा, ठीक है, बीपीएससी का मेंस लिखने के लिए तैयार हो जाइए क्योंकि आपके पास केवल वन मंथ बचा हुआ है, तो वन मंथ में आपको एक, एक, एक सक्सेसफुल स्ट्रेटजी बना के रखनी है ना। जनरली आप पढ़ते हुए जाइएगा, जनरली पढ़िएगा जैसे आप पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, डीप में मत जाइएगा क्योंकि डीप से बहुत डीप से क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। अब हम आते हैं भाई, जब इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछेगा तो आप क्या ये भूल रहे हैं क्या वो आपके बिहार से नहीं पूछेगा? तो बिहार में ये जानना ज़रूरी, बिहार के लिए हमें यानी बिहार ज्योग्राफी, जो बिहार ज्योग्राफी है उसमें हमें सबसे पहले करना क्या है कि सबसे पहले तो हमको ये डिवाइड करना है कि जो बिहार राज्य को हमें गंगा नदी दो भागों में डिवाइड करती है, ये हमें मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो एक, एक जो, एक जो बनता है उत्तरी भाग और एक बनता है दक्षिणी भाग, ठीक। तो हमें सबसे पहले उत्तरी भाग के जितने भी ज़िले हैं उनको जानना ज़रूरी है, रट जाइए आप। दक्षिणी में कितने बन रहे हैं उसको आप रट जाइए। फिर हिमालय से निकलने वाली कौन सी नदियां हैं, यानी जो उत्तर से निकलेंगी वो हिमालयी नदियां होंगी और जो दक्षिण से यानी पठार से जाएंगी वो जो है पठारी नदियां होंगी। क्योंकि पठारी क्यों होंगी? क्योंकि दक्षिण में हमारे झारखंड है, झारखंड जो दो हज़ार पन जो दो हज़ार में अलग हुआ था, किससे अलग हुआ था? बिहार से अलग हुआ था। तो ये दक्षिण में पड़ता है तो इसलिए पठारी इलाका है, ठीक है, पठारी इलाका है तो ये जो नदियाँ होंगी वर्ष भर जल इसमें तो रहेगा नहीं, ठीक है। और वर्ष भर जल किसमें रहेगा? जो हिमालय से आती हैं, जैसे कोसी हो गई, ठीक है, और इधर ऊपर की जितनी भी फेमस नदियां हैं आप जा रहे हैं, ठीक है, महानंदा हो गई, हाँ, गंडक हो गई, बूढ़ी गंडक हो गई, ये उत्तरी नदियाँ हैं, बिहार की है। जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तब फिर आपको बताएँगे, लेकिन इन सबको आप बिल्कुल रट जाइएगा, क्योंकि वो पूछ सकता है कि ये नदी किस क्षेत्र से निकल रही है और इस पे कौन सा बाँध बनाया गया है, ठीक है। तो गंडक को देख लीजिएगा, बूढ़ी गंडक को देख लीजिएगा आप, ठीक है। तो आप इसको ध्यान दीजिए। नीचे से कई सारी नदियाँ हैं, जैसे पुनपुन हो गई, फल्गु हो गई, ठीक है, और इधर आपकी अजय हो गई। तो ये छोटी छोटी नदियाँ हैं जो नीचे से हैं, यानी कि पहाड़ दक्षिण से निकलती हैं, ठीक है। तो इसके बारे में ज़रा वहाँ की मिट्टी कैसी है, तो जब मिट्टी कैसी है हम जानेंगे, जैसे अब मिट्टी का जानने का क्या तरीका है, जब हम ये जानेंगे कि किस जगह पे जब किस जगह पे कौन सी नदी है, तो नदियों के किनारे की जो होती है ज़मीन वो क्या होगी, किनारे किनारे, क्योंकि हमेशा बाढ़ आती रहती है, ठीक है, कभी पानी आता रहता है, तो इससे उपजाऊ हो गई, ठीक है। तो जो मिट्टियों के कई सारे प्रकार हैं उनको आप देख लीजिएगा, अभी हम इधर डिटेल नहीं बताएंगे, ठीक है, आप लेकिन मिट्टी के बारे में आप ज़रूर जान लीजिएगा। तीन चार मिट्टियाँ पाई जाती हैं तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। करेल वगैरह पूछ लेता है मिट्टियों में, ज्योग्राफी में, ठीक है। ऊसर बांगर, कहाँ पे ऊसर मिट्टी है, कहाँ पे बांगर है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अब उसके बाद डैम के बारे में हमने आपको बताई है, कौन सा डैम कहाँ पे है, ये आप देख लीजिएगा। जब आप ड्रेनेज सिस्टम पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ें पढ़ ही लेंगे। अब उसके बाद थोड़ा बहुत, क्योंकि बिहार से जब अलग हो गया झारखंड तो उतना ज़्यादा खनिज का उत्पादन तो बिहार करता नहीं है, लेकिन हाँ जो झारखंड से सटा हुआ राज्य है वो जो है, जो बिहार से सटा हुआ जो जिला है वहाँ पे बिहार में कुछ चीज़ें पाई जाती हैं। तो पायराइट का उत्पादन होता है, ये बेसिकली आप लोग जान लीजिए कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछता है कि पायराइट तो near about forty forty percent पूरे इंडिया का पायराइट यहीं पे होता है, यानी बिहार में ही होता है। तो ये चीज़ जान लीजिए, ठीक है। तो आप आप ये देखिएगा, आप उसके दक्षिण में चले जाइएगा, यानी कि बिहार के बिल्कुल दक्षिण में, तो दक्षिण दक्षिणी इलाके में जो है, दक्षिणी इलाकों में ही खनिज उत्पादन होगा, ठीक। अब उसके बाद वहाँ पे शुगर शुगर की मिल कहाँ पे है, ठीक, कौन कौन सी इम्पोर्टेंट जगह है उनको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो साइंस का हो गया, आपको पता होगा कि साइंस में हमको जो बहुत ज़्यादा तीनों साइंस पे उतना ज़्यादा फोकस नहीं करना है, केवल फोकस करना है तो किस पे हमें करना है, ह्यूमन साइंस पे, यानी हमको ज्योग्राफी पे करना है टोटल, ठीक है। यानी कि हमको अगर हंड्रेड परसेंट हम साइंस में दे रहे हैं तो हंड्रेड में से एट्टी परसेंट हमको जो ध्यान देना होगा वो केवल इस पे देना होगा, ठीक है, साइंस पे जो थर्ड है यानी जीव विज्ञान पे, ठीक।
अब इतनी चीज़ें हो गई आपके पास। अब रीजनिंग हो गई, ठीक है। रीजनिंग में आप क्या करेंगे, रीजनिंग के आप दस साल के पेपर उठाइए, रीजनिंग में जैसे पूछ रहा है, बहुत जनरली रीजनिंग पूछेगा, बहुत टफ मत पढ़ने लगिएगा, क्योंकि रीजनिंग में मान लिया पाँच क्वेश्चन आते हैं, मान लिया आपका रीजनिंग कितना दे देगा, फाइव क्वेश्चन दे देगा आपको, <clears throat> फाइव क्वेश्चन दे देगा, और फाइव क्वेश्चन के लिए आप डेली टेन आवर देंगे, क्या मतलब रहा, ठीक। इसलिए आप फाइव क्वेश्चन को जनरली उन क्वेश्चनों को पढ़िएगा जो बीपीएससी ने अपनी परीक्षाओं में पूछा है, ठीक है, वो फिर से वैसे ही क्वेश्चन देगा।